नमस्कार दोस्तों, नैसनल अपडेट्स की एक और वीडियो में आपका स्वागत है, चलि देखते हैं आज के महात्यपूर अपडेट्स पहली अपडेट उडिसा से है, जहां उडिसा में नविन पतनायक की सरकार इन्होंने 8000 करोड के हाइवे प्रोजेक को अप्रूब किया है, यह काफी पुराना प्रस्ताव है, इस हाइवे प्रोजेक के लिए टेंडर कुछी महीनों में इन्वाइट किया जा सकता है, स्टेट इसके लेंद करीब 382 किलोमेटर है, और यह उडिसा के तांगी से वेस्ट वेंगोल के दीगा तक बनाया जाएगा, दोस्तों उडिसा में पहली बार ऐसा कोस्टल रोड बनने जा रहा है, जहां पर बहुत ज़्यादा इन्वस्मेंट स्टेट गॉर्मेंट करेगी, तो यह यहां पर हर वर्स चकरवात आते हैं, इसके लावा यहां पर ही जो हाइवे बनने वाला है, यहां पर कई सारे ब्रिजिस का निर्माड करना होगा, तो यह काफी चैलेंजिंग होगा, तो इसको इंसर करने के लिए कि यहां पर क्वालिटी अच्छी हो, बहुत ही हाई डवा काफी सारी इंफर्मेशन दी है, और रेगुलर्ली इस पर अपडेट मिल रही है, यहां पर दोस्तो बात करें, यूपी डिफेंस को डोर की, तो इसकी जितने भी अपडेट है, वो यूपीड़की वेबसाइट पे रेगुलर्ली देखने को मिल रहे है, लेकिन बात करें, तमिलनाडू के अंदर बनने जारे है डिफेंस कोडोर की, जिस पर बहुत सारा काम हो गया है, तो यहां पर दोस्तो ज़्यादा अपडेट अवेलबल नहीं है, अगर आप वहां की वेबसाइट पे जाकी चेक करते हैं, तो आपको 2018-19 के ही आर्टिकल देखने को मिलेंगे, तो यहां पर दोस्तो तमिलनाडू के डिफेंस कोडोर से रिलेटेड काफी अदा इनफोर्मेशन निकल के आ रहे हैं, इन रिपोर्ट्स के तहट, जनुरी 2019 तक अभी तक करीब तमिलनाडू डिफेंस कोडोर में 2,116 करोड के इन्वेस्मेंट अटेक्ट की है, इसके लाव 129 कंपनीज, इन्कुलिडिंग गॉर्न्मेंट एंडर्प्राइज और प्यस्यू, इन्होंने करीब यहां पर 8,226 करोड की इन्वेस्मेंट प्रपोस्ट की थी, जिसमें ओर्लेडी ये 1,150 करोड की इन्वेस्मेंट कर चुके हैं, यहां पर TIDCO जो की फॉर्म की गई है, इ यहां पर दोस्तों Center of Excellence की बात करें, तो Defense के छेत में इसको डेवलप किया जा रहा है, और यह इसलिए किया जा रहा है, ताकि यहां पर जो Defense Manufacturing हो, उसमें नए नहीं चीज़ें, नए नए इन्वेस्न किया जा सकें, तो यहां पर जो Center of Excellence तमिलाडू के अंदे सेटप किया ज वेल दोस्तों, यहां पर जो Report आई है, मैं उनको सियोरली आपको नहीं बता सकता है, क्योंकि यहां पर काफी कम Information दी गई है कि कितना Land Acquisition हुआ है, UP के मुगाबले तो काफी कम हुआ है इस Report के According, लेकिन अभी यह नहीं पता है कि कहा कहा Land Acquisition का का काम चल रहा है और कितना हो था, इसकी capacity करीब 9 million ton per annum थी, जिसको करीब 9.5 million ton per annum करना था, तो यहां पर दोस्ते expansion के तहत, यहां पर expansion का काम करीब 15 April 2021 से शुरू हुआ था, L&T ने 16 June 2021 तक यह काम पूरा कर दिया है, और यहां पर बात कर जाए तो अभी HPCL ने इस Plant को operational नहीं किया है, क्योंकि अभी यह यहां पर final stage में यहां पर testing हो रही है, जैसी है यहां पर यह सब complete हो जाएगा, यहां पर इसको operational कर दिया जाएगा, तो दोस्तों यहां पर L&T ने replacement, modification, dismantling यह सारे काम किये हैं, करीब 180 critical equipment और 130,000 fabrication pipe, spoles का और other component का, next update, national highway से है, जहां नितन गटकरी जी ने, करीब 3.75 km long 4 lane elevated corridor क integration किया है, जो कि गुजरात के अंदर है, कि डिसा टाउन से, बंसू का अंतर तक बनाया गया है, इस integration ceremony के दोरा, नितन गटकरी जी ने कहा, कि हम next 3 years के अंदर, इंडिया के national highway स्को, American road की तरह बना देंगी, American road की तरह बना देंगी, अब यहां पर American road का मतलब है, कि उनके standard की quality यहां पर provide की जाएगी national highways में, तो बात करें, NHAI के जो आज की समय में national highways बन रहे है, उनकी quality पहले के मगाबले बहतरीन है, लेकिन दोस्तों बात करी जाए छोटे टाउन की, आपने दिखा हुए कि बहुत साइडिस्टिक के टाउन है, जो की city में transform होते हैं धीरे-धीरे, व इससे यहां पर traffic बहुत ज़्यदा रहता है, तो यहां पर दोस्तों जितने भी town आज के समय में हैं, जो धीरे-धीरे टीरे cities बन जाते हैं, वहां पर कम सिगम two lane और four lane की सड़क होनी चाहिए, नेक्स अपडेट इनॉक्स से है, जहां दोस्तों भारत के समय में काफी लंबे समय से multiplex बन थे और इसे काफी अदा लॉस हुआ है, इसे को देखतो है बहुत सारी companies बहुत सारा काम कर रहे हैं, वो अपने market को बड़ा कर रहे हैं, तो यहां पर दोस्तों इनॉक्स जो कि एक multiplex chain operator है, इन्होंने कई सारी company के साथ agreement sign किया है, जिसके तयती करीब 926 screens add करेंग होता है, जो आपको smartphone में देखने को नहीं मिलेगा, तो यहां पर जैसी कोरोना pandemic पे धिरी धिरी लगाम लगेगी, फिर से यह बूम करेगी, तो यहां पर इसी को देखते हुए, इनोक्स अपने screens को increase कर रहा है, अपने cities के अंदर, next update भारत के अंदर hydrocarbon reserve के exploration से है, जहां Friday को new oil and gas exploration के लिए beats invite के गये थे, यह पांचु बार beat invite के गये थे, यहां पर करीब इस beats से 300 से 400 million dollar के investment expect की गई है, दोस्तो इसके तहत भारत के अंदर hydrocarbon reserve को explore किया जाएगा, करीब 21 blocks और areas को identify किया गया है, तो यहां पर दोस्तो 21 blocks है, 9 states के अंदर, इससे पहले थोड़ा भी बात हो गया था, जहां पर Tamil Nadu government ने कहा था कि यहां पर Tamil Nadu को हटा दे, क्योंकि Tamil Nadu के अंदर कावेरी basin पे जो blocks identify के गये हैं, वो protected agriculture zone में आते हैं, यहां पर agro based economy को काफी अदा loss होगा, इसलिए Tamil Nadu government ने central government को यहां पर hydrocarbon exploration के लिए मना कर दिया, तो यहां पर भारत के अंदर पहल गैसोलीन, ऐसे बहुत सारी resources मिलते हैं, जिनका use industries में बहुत ज्यादा है, दोस्तो नेक्स अपडेट भारत की handloom industries से है, जहां textile minister पियोस गोईल जी ने handloom sector इसके development के लिए बहुत सारी बाते बोली, इन्होंने कहा कि हम handloom industries के export को करीब 10,000 करोड तक करना चाते हैं, तथा इसके production को double करना चाते हैं, 1.25 lakh करोड तक पहुचाना चाते हैं, next 3 years के अंदर, दोस्तो बाद करे भारत के handloom export की इसकी worth अभी 2500 करोड है, जबकि अगर total production की बाद करे तो वो करीब 60,000 करोड है, तो यहां पर FDCI, Fashion Design Council of India, यह handloom industries के लिए webinar, training equipment maker, marketing expert, इनके साथ एक webinar organize करने जा रही है, जहां पर handloom industries related, काफी अधा महाजपूर चर्चाय होंगी, और यहां पर पहुत सारे plan implement के जाएंगे, target को अचीब करने के लिए, तो दोस्तों आपको बता दे भारत के handloom industry, तो यह काफी पूरान industry है, यह पर आचेन काल से ही चली आ रही है, और आज तक यह ज के अंदर ODP scheme के तहट, handloom industry को काफी दा प्रमोशन दिया गया था, तो यहां पर दोस्तों, जहां पर handloom industries मजबूत हैं, यहां पर नौर्थेस्ट, उत्तरप्रदेश, बिहार, गुजात, पंजाब, समित बहुत सार राज्य हैं, जिनको फायदा होगा, जब handloom industry के आपको वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद आपको वीडियो देखने के लिए मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में